Hi everyone, welcome to JR College YouTube channel. I am your friend Rahul Jaiswal. तो दोस्तों वंस अगेन आपके लिए एक और बेहतरीन मैथ्स का लेक्चर वीडियो मैं लेकर आ गया हूं। जैसे कि आप लोग का डिमांड आ रहा था कि सर थोड़ा कंटिन्यूस और थोड़ा फास्ट बनाइए, तो यार देखो हर दिन आपके लिए कुछ ना कुछ हम इलेवंथ स्टैंडर्ड के साइंस डिपार्टमेंट के वीडियोस लेकर आ रहे हैं। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी चारों सब्जेक्ट के वीडियोस हमारे चैनल, इस चैनल JR College पे देखने मिल जाएंगे। वैसे आप जानते हो कि JR College जो कि एक jrtutorials का ही पार्ट है, तो jrtutorials पे भी आपको इलेवंथ के कई सारे लेक्चर वीडियोस देखने मिल जाएंगे। आप बस यूट्यूब पे सर्च करोगे ना हमारे चैनल का नाम डाल के JR College या फिर jrtutorials, तो आपको कई सारे ढेर सारे वीडियोस मिलेंगे। उसको देखो, कंसेप्ट क्लियर करो और जितना हो सके मन लगा के पढ़ाई करते रहो। बस यही मेरा सपना है कि आप लोगों के लिए मैं थोड़ा तो कंट्रीब्यूट कर पाऊँ अपने एंड से। जिस प्रकार हमने दसवीं तक के बच्चों के लिए बहुत जी जान लगा के मेहनत की है, उस प्रकार हम चाहते हैं कि हम इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के बच्चों के लिए भी कुछ कंट्रीब्यूशन दे सके। तो यार जितना एक्सपीरियंस है, जितना भी नॉलेज है, उसके हिसाब से हम चीज़ें आपको पढ़ाने की कोशिश करते हैं। तो आज फिर से maths one determinant and matrices ये चैप्टर हमारा चल रहा था। और ये जो चैप्टर है दोस्तों, ये चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग और बड़ा और बहुत मस्त चैप्टर है, क्योंकि अगर इस चैप्टर को आप अच्छे से समझ लेते हो तो बारहवीं में भी आपको मैट्राइसेस देखने मिल जाते हैं, जो कि आपको ईजी लग रहा होगा उस समय पे। तो इसको अच्छे से समझ लो। आज पांचवा लेक्चर है, यानी इस चैप्टर का पांचवा लेक्चर लाया हूँ। एक्सरसाइज भी पांचवा है, प्रैक्टिस सेट जो है हमारा, जो कि Exercise 4.5 है, उसकी हम लोग शुरुआत आज करेंगे। और आज के दिन ही हम लोग बहुत सारे एग्जाम्पल्स को सॉल्व कराने की कोशिश करेंगे। तो आप लोग जुड़ जाओ हमारे साथ इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे भी, और साथ में हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। बहुत अच्छा लगेगा जब आप हमारे साथ उस एप्लीकेशन पे भी जुड़ोगे। तो प्ले स्टोर पे जाके जरूर से JR tutorial ऐप को डाउनलोड कर लेना। चलिए वीडियो की शुरुआत करेंगे। तो हमने पिछले लेक्चर में अगर आपको याद होगा कि हमने 4.4 एक्सरसाइज कंप्लीट किया था, जिसमें हमने देखा था मैट्राइसेस की बहुत सारे कंसेप्ट, जिसमें हमने डिटर्मिनेंट एंड बहुत सारे और भी चीज़ें फोकस की थी। आज हमारा 4.5 एक्सरसाइज हम स्टार्ट करेंगे। लेकिन स्टार्ट करने के पहले दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा कि एक उसका कंसेप्ट है, वो कंसेप्ट आपको समझना पड़ेगा, जिसको हम लोग बोलते हैं ऑपरेशन ऑन मैट्राइसेस। जैसे कि आप जानते हो मैट्राइसेस है। अब मैट्राइसेस क्या होता है ये तो आप अच्छी भली बात ही समझ चुके होंगे पिछले लेक्चर, अगर आपने लेक्चर नंबर 4 देखा होगा तो। आज हम दो चीज कंसेप्ट समझेंगे। एक होता है मैट्राइसेस के अंदर मल्टीप्लीकेशन, जो कि एक स्केलार नंबर से मल्टीप्लाई होता है, और एक होता है एडिशन ऑफ टू मैट्राइसेस। तो ये जो एडिशन ऑफ टू मैट्राइसेस है ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि अभी जो हम लोग एक्सरसाइज पढ़ने वाले हैं 4.5 के जो एग्जांपल सॉल्व कराएंगे, पांच छह एग्जांपल्स, ये एग्जांपल्स में ये एडिशंस बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। आपको दो मैट्रिक्स को कैसे जोड़ना है ये आपको समझना पड़ेगा। लेकिन उसके पहले समझते हैं कि सबसे पहले कोई भी पर्टिकुलर मैट्रिक्स अगर दिया है, उसके साथ कोई भी एक नंबर है, स्केलर नंबर हो सकता है, फ्रैक्शन में हो सकता है, प्रॉपर कोई नंबर हो सकता है। अगर मल्टीप्लाई करना है तो कैसे करोगे, तो इसका आंसर कैसे आएगा, बस और कुछ नहीं, इस नंबर को जैसे हम लोग किसी ब्रैकेट के बाहर वाले नंबर को अंदर मल्टीप्लाई करते थे, सेम उसी प्रकार मल्टीप्लाई करना है। तो देखो क्या हो जाएगा, five five by two multiply by minus one, minus five by two हो जाएगा, five by two multiply by five, तो फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई टू। ठीक है, वैसे ही नीचे अगर आप देखो थोड़ा और बड़ा बना लेते हैं। नीचे अगर आप देखोगे तो five by two multiply by three, five three जा फिफ्टीन, ऊपर का ऊपर के साथ मल्टीप्लाई होता है फिफ्टीन अपॉन टू हो जाएगा। वैसे ही five by two multiply by minus two, देखो साइड में करता हूं मैं, five by two multiply by minus two करूंगा तो टू टू कैंसिल हो जाएगा, five multiply by minus one is minus five, तो हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस फाइव आ जाएगा। समझ में आ रहा है क्या हो रहा है यहाँ पे? बहुत ईजी है। Five by two multiply by four, तो फाइव मल्टीप्लाई बाय फोर करूंगा twenty, twenty divide by two, twenty, देखो ऐसे ही होगा ना, फाइव बाई फोर था, फाइव बाई टू था, उसको फोर से मल्टीप्लाई करूंगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, फाइव टू जा टेन, तो यहाँ पे आ जाएगा टेन। वैसे ही five by two multiply by seven, तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव बाई टू हो जाएगा, थर्टी फाइव डिवाइड बाई टू। तो इस तरीके से ये आपने क्या बना लिया, आपका एक नया मैट्रिक्स बना लिया बाय डूइंग द मल्टीप्लीकेशन. तो ये बहुत ईजी होता है। आप जब ट्वेल्थ में जाओगे, जब आप मैट्राइसेस पढ़ोगे तो आपको वहां पे एक चीज और देखने मिलेगा, that is nothing but the multiplication of two matrix. अभी इलेवेंथ में वो चीज नहीं है, ये आप लकी मानो, आगे जाके नेक्स्ट एक्सरसाइज में आप सीखोगे वो चीज, बेसिक सीखोगे उसका मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू मैट्रिक्स। लेकिन अभी फिलहाल इतना समझना है कि कोई एक ही मैट्रिक्स है, उसके साथ में कोई एक स्केलर नंबर मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इस तरीके से आप मल्टीप्लाई करके वैल्यू जो है वो निकाल सकते हो। करेक्ट है, क्लियर, समझ में आ गया आप लोग को? चलो अब नेक्स्ट जो समझना है टॉपिक हमें वो है एडिशन ऑफ टू मैट्रिक्स। ये इसको अच्छे से समझ के लो, बहुत ईजी होता है, कुछ करना नहीं होता इसमें। कभी भी दो मैट्रिक्स दिया, लेट सपोज ये ए मैट्रिक्स है, ये बी मैट्रिक्स है, आपको ए प्लस बी ऐसा करने के लिए आएगा, बहुत सारे आएंगे, तो आपको इन दोनों को प्लस करना है। तो प्लस करने के लिए करना क्या होता है, बस जो जिस पोजीशन में है उसके साथ प्लस कर दो। ये पहले पोजीशन में है तो पहला वाला पहले के साथ प्लस होगा, तो टू प्लस ये क्या है माइनस फोर, तो टू प्लस माइनस फोर, ठीक है। फिर उसके बाद थ्री है, ठीक है, तो थ्री प्लस होगा किसके साथ, बीच वाले के साथ, तो थ्री प्लस थ्री। वैसे ही वन, वन के साथ प्लस होगा तो वन प्लस वन, गैप छोड़ते जाओ बीच बीच में, मैट्रिक्स बन रहा है ना। जब आप एक्सपर्ट हो जाओगे तो आपको ये स्टेप लिखने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट मन में कैलकुलेशन करके डायरेक्ट लिख सकते हो, ठीक है। चलो नीचे आ जाओ, माइनस वन फाइव के साथ प्लस होगा तो minus one plus five, minus two seven के साथ प्लस होगा तो minus two plus seven, plus करना है ना इसमें, इसके लिए जीरो के साथ प्लस होगा एट के साथ, तो zero plus minus eight, matrix close. Answer क्या आएगा, टू प्लस माइनस फोर कितना होता है, माइनस फोर प्लस टू यानी minus two, three plus three कितना होता है सिक्स, वन प्लस वन कितना होता है टू, फाइव माइनस वन कितना होता है फोर, सेवन माइनस टू कितना होता है फाइव, और माइनस एट प्लस जीरो यानी माइनस एट ही रहेगा वो। तो ये हो गया आपका एक थ्री बाय टू का matrix, sorry two by three matrix, this is two by three matrix. आ गया आंसर खत्म। तो इस तरीके से करना है। जब आप थोड़े एक्सपर्ट हो जाओगे तो डायरेक्ट मन में ही प्लस कर लो। देखो कैसे, टू माइनस फोर, देखो ये इसके साथ प्लस होगा ना, तो टू प्लस माइनस फोर कितना होगा, माइनस टू, डायरेक्ट आ गया। मतलब ये स्टेप लिखने की जरूरत ही नहीं आपको, लिखने के लिए लिख सकते हो, बढ़ा के दिखाने के लिए जितना अच्छा स्टेप दिखाओगे उतने अच्छे मार्क्स मिलने के चांसेस होते हैं। लेकिन फिर भी जब आप एक्सपर्ट हो जाओगे और फिर आपको एडिशन अच्छे से जम गया होगा तो डायरेक्ट भी आप कर सकते हो माइंड के हिसाब से आप कैलकुलेट करके, ठीक है। समझ में आ गया? तो इस तरीके से आपको करना है। अब सीधा आपको मैं लिए चलता हूं हमारे एग्जाम्पल्स की तरफ, और असली एग्जाम्पल्स वहीं से एग्जाम में बन सकते हैं, तो उसको जितना हो सके देखो अच्छे से और उसको साथ में <coughs> माफ करना प्रैक्टिस कर सको, ठीक है। चलिए वीडियो की शुरुआत हम लोग करेंगे। क्या है, Exercise 4.5। तो Exercise 4.5 की हम लोग शुरुआत करने जा रहे हैं, आप लोग बिल्कुल बने रहना हमारे साथ और ध्यान से इस चीज को समझना। तो सबसे पहले क्वेश्चन क्या बोल रहा है, if A is equal to this, B is equal to this, दो मैट्रिक्स दिया हुआ है, हमको बोल रहा है show that A plus B is equal to B plus A.
मतलब आपको पहले a plus B करना पड़ेगा, मतलब इसको इसके साथ प्लस करना पड़ेगा, उसके बाद b को a के साथ प्लस करना पड़ेगा, यानी पहले ये फिर ये, तो दोनों को प्लस करने के बाद हमें ये चेक करना है कि दो जो वैल्यू आएगा दोनों इक्वल है कि नहीं, वो हम लोग चेक करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे a plus B, तो a plus B निकालते हैं हम लोग। A plus B कैसे करोगे बताओ, a plus B कैसे करोगे? ये वाला इसके साथ प्लस होगा तो टू प्लस माइनस वन, ठीक है ना। देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू प्लस माइनस वन यानी टू माइनस वन वन होगा। देखो टू माइनस वन वन हो गया। वैसे ही माइनस थ्री किसके साथ प्लस होगा, टू के साथ, तो माइनस थ्री प्लस टू कितना होता है, माइनस वन। देखो मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, एक स्टेप कम कर रहा हूँ, जो यहाँ पे मैंने आपको बताया ना, ये स्टेप आप बता सकते हो वहां पे, चाहिए तो मैं वापस लिखता हूँ, अगर आपको चाहिए तो ये पहला ही एग्जाम्पल है ना, तो मैं आपको पूरा स्टेप लिख के दिखाता हूँ। ये क्या हो जाएगा, टू प्लस माइनस वन, वैसे ही यहाँ पे माइनस थ्री प्लस टू, नीचे आ जाओ फाइव किसके साथ प्लस होगा, टू के साथ, five plus two, minus four two के साथ प्लस होगा, प्लस टू, यहाँ पे माइनस सिक्स प्लस जीरो और ये वन प्लस थ्री के साथ होगा। ये स्टेप आपने लिख दिया, इसको पूरा सॉल्व कर लो। A plus B is equal to क्या हो जाएगा, two plus minus one, two minus one one, minus three plus two minus one, five plus two seven, minus four plus two minus two, minus six plus zero minus six, one plus three is equal to four. तो ये आपके आ गया ए प्लस बी। इसको मान लो आप इक्वेशन नंबर वन, ये मान लिया आपने इक्वेशन नंबर वन, ठीक है, क्लियर यहां तक। अब नेक्स्ट आपने ए प्लस बी निकाल लिया, अब आप बी प्लस ए निकालो। तो बी प्लस ए कैसे निकालोगे, बी प्लस ए, तो आपको क्या करना पड़ेगा, बी को ए के साथ प्लस करना पड़ेगा। तो ये बी है तो ये प्लस ये मतलब माइनस वन प्लस टू, तो माइनस वन प्लस टू, वैसे ये वाला two plus minus three, two plus minus three, ठीक है, समझ में आ रहा है। वैसे ही ये b प्लस ए करना है मतलब टू प्लस फाइव, यहाँ पे आ जाएगा टू प्लस फाइव, वैसे ये टू प्लस माइनस फोर, तो टू प्लस माइनस फोर, ठीक है। वैसे नीचे ये जीरो प्लस माइनस सिक्स हो जाएगा, जीरो प्लस माइनस सिक्स, और ये three plus one, three plus one, ठीक है। क्लोज करो तो b प्लस ए का वैल्यू निकालो, तो b plus A is equal to what, क्या आएगा, माइनस वन प्लस टू, यानी कि ये हो जाएगा टू माइनस वन वन, समझ में आ रहा है। माइनस थ्री प्लस टू ये हो जाएगा minus one, five plus two seven, two minus two plus minus four, minus four plus two मतलब minus two, minus six plus zero minus six ही रहेगा, थ्री प्लस वन होता है फोर, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब आप देखो ये ए प्लस बी निकाला हमने और ये बी प्लस ए निकाला, इसको आप टू मान लो। अब आप ध्यान से देखोगे इक्वेशन नंबर वन को और इक्वेशन नंबर टू को, यानी ए प्लस बी को भी देखो और बी प्लस ए को भी देखो। इसका मैट्रिक्स वन माइनस वन है, ऊपर भी वन माइनस वन है, सेवन माइनस टू है, सेवन माइनस टू है, माइनस सिक्स फोर है, माइनस सिक्स फोर है, मतलब कहीं ना कहीं आप देखो तो चाहे ए प्लस बी का वैल्यू हो चाहे बी प्लस ए का वैल्यू है, दोनों का वैल्यू सेम आ रहा है। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं यहाँ पे नीचे, from equation number one and two हम लोग क्या बोल सकते हैं कि भैया ए प्लस बी जो है वो किसके बराबर है, बी प्लस ए के बराबर है। और यही चीज हमें प्रूफ करके दिखाना था और हमने आराम से प्रूफ करके दिखा दिया। शो that बोला था ना, A plus B is equal to B plus A, करके दिखा दिया। कितना ईजी अब आप बताओ मुझे, क्लियर समझ में आ रहा है? तो ऐसे एग्जांपल्स आएंगे। देखो अभी थोड़ा एनर्जी लेवल ड्रॉप है क्योंकि इसके पहले मैं लगातार तीन वीडियो बना चुका हूं, तो थोड़ा सा एनर्जी कम आएगा, लेकिन जितना हो सके एनर्जी देने की कोशिश कर रहा हूं।
आप बस वीडियो और जो चीजें मैं बता रहा हूँ, कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, उस पर कॉन्सेंट्रेशन करो, बहुत अच्छे से समझेगा दोस्तों। ये चीज मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि देखो मैं ये चीज नोटिस किया, काफी इलेवेंथ के बच्चे हैं जो जिन्होंने अपना इलेवेंथ स्टैंडर्ड को ऑलमोस्ट वेस्ट किया है। इसके पहले मिड टर्म एग्जाम हो चुके हैं, बहुत सारे बच्चों का अच्छा मार्क्स नहीं है। साइंस स्ट्रीम से लोग बोलते हैं, कुछ बच्चे तो ऐसे बोल रहे हैं सर गलती कर लिया साइंस स्ट्रीम लेके। अरे गलती नहीं किया भैया, आपने पढ़ाई नहीं किया, सीधा सीधा ऐसा बोलो आप। तो देखो पढ़ाई करना पड़ेगा आपको, अगर आप चाहते हो कि ट्वेल्थ में भी अच्छे मार्क्स में निकालूं, ट्वेल्थ में मेरे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स निकले, तो आपको इलेवंथ में ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा, तब आपके स्ट्रांग होंगे कंसेप्ट और तब आपके ट्वेल्थ में आपको समझ में आने लगेगी चीजें और फिर अच्छे मार्क्स आप निकाल सकोगे। तो ये चीज ध्यान रखो यार, बस यही बोलना चाहूंगा। Next, if A is equal to this, B is equal to this, find the matrix A minus two B plus six I. I का वैल्यू आइडेंटिटी मैट्रिक्स है टू बाई टू का, कोई बात नहीं। चलो देखो क्या करना है इसमें, आपको ए का वैल्यू दिया, बी का वैल्यू दिया, हमको निकालना क्या है, A minus two B plus six I, ये वैल्यू निकालना है, इसको समझो ध्यान से। A minus two B plus six I का वैल्यू निकालना है, ठीक है। A क्या है हमारे पास, देखो A क्या है, ये वैल्यू है one minus two five five और थ्री है ना, माइनस थ्री नहीं, ये थ्री है, A लिख दिया। इसको माइनस करना है टू बी के साथ, तो टू मल्टीप्लाई बाय बी कौन है, बी ये है one minus three four minus seven, और इसको प्लस करना है सिक्स आई के साथ। आई क्या है यहाँ पे one zero zero one, identity matrix two by two का वन जीरो जीरो वन होता है। मतलब इन सभी को अगर मैं प्लस कर दूं तो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो चलो निकालते हैं, निकालो, कैसे निकालोगे, ये अभी एज इट इज रखता हूं मैं same to same one minus two five और थ्री एज इट इज रखता हूं। अब ये टू अंदर मल्टीप्लाई को याद है मल्टीप्लीकेशन का कंसेप्ट जो स्टार्टिंग में बताया, स्केलर मैट्रिक्स, ये scalar number multiply by a matrix, तो टू मल्टीप्लाई बाय अंदर ये हो जाएगा माइनस तो रहेगा, टू मल्टीप्लाई बाय वन अंदर क्या हो जाएगा two, two multiply minus three कितना हो जाएगा minus six, two multiply by four कितना हो जाएगा eight, two multiply by minus seven minus fourteen हो जाएगा। समझ में आ रहा है? एंड प्लस सिक्स अंदर मल्टीप्लाई करो सिक्स हो जाएगा, सिक्स जीरो जा जीरो, सिक्स जीरो जा जीरो, सिक्स वन जा सिक्स हो गया। अब सब सिंपल दिख रहा है मुझे, सब सॉर्टेड दिख रहा है। तो पहले तो ये दोनों को माइनस कर दो, फिर इसके साथ प्लस कर दो, या फिर इन दोनों को प्लस कर दो, इसके साथ माइनस कर दो, जैसा आपको सही लगे उस हिसाब से आप कर सकते हो, ठीक है। कोई परेशानी नहीं है इसमें, कोई ऐसा रूल एंड रेगुलेशन ऐसा बनता नहीं है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार से इस चीज को करना चाहते हो, ठीक है। आप वैसे तो तीनों को साथ में भी कर सकते हो, कैसे कर सकते हो तीनों को साथ में, देखो बड़ा सा मैट्रिक्स बना दो, ये वन है, ये इसके साथ क्या हो रहा है माइनस टू, थोड़ा गैप क्यों रख रहा हूं मैं, गैप मत रखो, ये एक ही नंबर है ना, वन टू के साथ माइनस होगा और इस सिक्स के साथ क्या हो जाएगा प्लस हो गया, ठीक है। ये आपने वन का लिख दिया। वैसे ये माइनस टू जो है, गैप कर दो अभी, ठीक है, माइनस टू माइनस किस माइनस टू है ना, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, माइनस टू प्लस सिक्स हो जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? बहुत ईजी है जो चीज आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। ये माइनस टू था लिखा, ये माइनस ये माइनस मिलकर प्लस सिक्स हो गया, ठीक है। अब ये प्लस जीरो हो जाएगा, प्लस जीरो, ठीक है, समझ में आ रहा है, ब्रैकेट क्लोज। फिर इसके नीचे ये वाला नंबर फाइव फाइव के साथ क्या माइनस हो रहा है, एट, माइनस एट है, माइनस एट हो रहा है, और क्या प्लस हो रहा है, जीरो, ठीक है। वैसे ये थ्री है, थ्री के साथ क्या माइनस हो रहा है, सॉरी ये माइनस तो है, ये माइनस माइनस मिलके प्लस बनाएंगे, थ्री के साथ फोर्टीन प्लस में जाएगा और यहाँ पे प्लस हो जाएगा सिक्स। अब इसको सॉल्व कर दो, आ गया आंसर। <laughs> कितना हार्ड लग रहा था देखने में, लेकिन कितना ईजी है, ठीक है, समझ में आ रहा है। इक्वल कर लो, one minus two minus one minus one plus six is five, तो हमारा ये वैल्यू आ रहा है फाइव यहाँ पे। अगला है minus two plus six, six minus two four, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर, ठीक है। अगला है फाइव माइनस एट माइनस थ्री आ गया, एंड लास्ट में है three plus fourteen is seventeen plus six is twenty three, तो ये आ गया आपका ट्वेंटी थ्री। और इस तरीके से आपका जो वैल्यू है two three by three matrix, two by two matrix आ गया। तो ये आ गया आपका answer five four minus three और twenty three, this is your final answer. जो आपको क्वेश्चन पूछा था, किसका पूछा था, आप ऐसा लिख सकते हो, पूरा बड़ा स्टेटमेंट बना के लिख सकते हो ऐसा वाला कि भैया therefore A minus two B plus six I is equal to क्या आ रहा है हमारे पास, फाइव फोर माइनस थ्री और twenty three. This is your final answer. कितना आराम से किया, मुझे लगता है मुश्किल से दो पांच मिनट लगेगा और आप ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करके दिखा सकते हो। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन थ्री बाई थ्री के लिए भी आ सकते हैं, ये तो टू बाई टू था ना, दो रो दो कॉलम थे तो इजी लगता है। थ्री बाई थ्री के लिए आते हैं, थोड़ा बड़ा करने के लिए एग्जाम में जानबूझ के दिए जाते हैं, तो आप इस तरीके से कर सकते हो यार, कोई परेशानी नहीं है, आराम से अच्छे मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। चलो ये हो गया क्वेश्चन। अब बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखो ध्यान से इसको समझो, समझो क्वेश्चन को क्या बोल रहा है। क्वेश्चन है ए का वैल्यू दिया है दिस, बी का वैल्यू दिया है दिस, फाइंड मैट्रिक्स सी। हमको सी का वैल्यू निकालना है। कंडीशन क्या दिया है, A plus B plus C is equal to zero matrix. A plus B plus C जो है वो जीरो मैट्रिक्स है। तो पहले लिखो गिवन क्या दिया हुआ है, A plus B plus C जो है वो क्या है, जीरो मैट्रिक्स है, मतलब जीरो है। तो अगर मैं बात करूं C की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, बराबर, मैट्रिक्स C की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो देयरफॉर हम लोग क्या बोल सकते हैं कि C जो होगा, अगर इस a plus B को मैं उधर भेज दूंगा तो ये क्या हो जाएगा, माइनस ए प्लस बी हो जाएगा। तो C will be equal to minus A plus B, मतलब माइनस ए माइनस बी हो जाएगा ना। तो हम लोग ने माइनस कॉमन लिया तो ए प्लस बी हो गया। तो अगर मुझे c की वैल्यू निकालनी है, अगर मुझे c की वैल्यू निकालनी है तो मुझे माइनस ए का जो मैट्रिक्स है उसको b के, हाँ, सॉरी कॉल आ रहा था, तो माइनस ए के साथ बी को प्लस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे माइनस को मैं एज इट इज रखता हूँ, मैट्रिक्स बना लिया मैंने बड़ा सा, और मतलब एक मैट्रिक्स नहीं बनाया मैंने, एक ये बना दिया, मतलब क्या बोलते हैं उसको, कॉलम बना लो, ब्रैकेट बना लो, मतलब इन शॉर्ट ये हमारे लिए क्या है, बड़ा सा ब्रैकेट है, ठीक है। उस ब्रैकेट के अंदर हमारा मैट्रिक्स आ जाएगा। तो ए का मैट्रिक्स क्या है, देखो ए का मैट्रिक्स है, माइनस का साइन जो है मैंने बाहर रखा, ए का मैट्रिक्स है मेरे लिए one two minus three minus three seven minus eight zero minus six और वन। इसको मेरे को प्लस करना है किसके साथ, किसके साथ प्लस करना है, देखो बी के साथ प्लस करना है। बी क्या है मेरे लिए, देखो बी क्या है, nine minus one two minus four two और फाइव और फोर जीरो माइनस थ्री, इसके साथ मुझे प्लस करना है और पूरा बड़ा ब्रैकेट क्लोज, ये ब्रैकेट है मेरा, ठीक है। इसको चाहिए तो कुछ और कलर से मैं बनाता हूँ ताकि आप कंफ्यूजन ना हो आपको। ये ब्रैकेट है आपके लिए, ठीक है, ये मैट्रिक्स का नहीं है साइन, ये ब्रैकेट का साइन है, मैट्रिक्स का साइन ये है। इन दोनों को प्लस प्लस कर दो यार, कुछ नहीं, बाहर साइन माइनस रहने दो। तो सी का वैल्यू क्या आएगा, माइनस, ठीक है, क्या आएगा, सॉल्व कर लो इसको, क्या आएगा, सॉल्व कर लो। अब कॉमन एक, एक मैट्रिक्स बन जाएगा, ये वाला वैल्यू इसके साथ प्लस होगा यानी कि वन प्लस नाइन हो जाएगा, टू वन माइनस वन के साथ प्लस हो जाएगा यानी two plus minus one, minus three two के साथ प्लस हो जाएगा यानी माइनस थ्री प्लस टू, ठीक है। वैसे ये माइनस थ्री माइनस फोर के साथ प्लस होगा तो minus three plus minus four, ठीक है, ये सेवन प्लस होगा टू के साथ, सेवन प्लस टू, वैसे माइनस एट प्लस होगा फाइव के साथ तो minus eight plus five, and नीचे आ जाएगा ये जीरो, फोर के साथ प्लस होगा तो zero plus four, minus six plus होगा जीरो के साथ तो माइनस सिक्स प्लस जीरो, और ये वन प्लस होगा माइनस थ्री के साथ यानी वन प्लस माइनस थ्री, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। चलो अब यहाँ ध्यान दो, ध्यान देना इसको, बहुत ईजी है, कलर चेंज कर लेता हूँ। अब देखो c is equal to, हम c निकाल रहे हैं, करेक्ट है, तो c is equal to minus तो था ही पहले से ही, ठीक है, माइनस तो था ही, मैट्रिक्स आएगा, वन प्लस नाइन कितना होता है, टेन होता है, यहाँ पे आ गया टेन। अगला टू प्लस माइनस वन यानी टू माइनस वन कितना होता है, टू माइनस वन वन होता है, लिख दिया one. Minus three plus two कितना होता है, माइनस वन, लिख दिया माइनस वन। यहाँ पे माइनस थ्री और प्लस माइनस फोर, तो माइनस थ्री माइनस फोर कितना होता है, माइनस सेवन, यहाँ पे आ गया माइनस सेवन, ठीक है। सेवन प्लस टू कितना होता है दोस्तों, नाइन, यहाँ पे आ गया nine. Minus eight plus five कितना होता है, माइनस थ्री, आ गया यहाँ पे minus three. Next zero plus four is four, यहाँ पे आ गया four. Minus six plus zero कितना होता है, minus six. One plus minus three मतलब माइनस थ्री प्लस वन कितना होता है, माइनस, ये इस तरीके से आपका आंसर आ गया। अब ये बाहर माइनस का सिंबल था ना, तो अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो therefore C will be equal to what, अंदर माइनस दे दो सबको, तो माइनस टेन हो जाएगा, ये आपका माइनस वन हो जाएगा, ये आपका माइनस ऑलरेडी था तो ये माइनस ये माइनस मिलकर प्लस वन बना देंगे, ये माइनस पहले से सेवन है तो ये पॉजिटिव सेवन हो जाएगा, ये माइनस नाइन हो जाएगा, ये पहले से माइनस है तो ये थ्री हो जाएगा, ये फोर माइनस फोर बन जाएगा, माइनस सिक्स प्लस सिक्स बन प्लस सिक्स बन जाएगा, माइनस टू प्लस टू बन जाएगा, और इस तरीके से हमने सी का वैल्यू निकाल दिया। तो this is your final answer जो हमने निकाल दिया। तो ये रहा आपका सी का वैल्यू जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से हमने निकाले। तो आपको जो क्वेश्चन पूछा था find the value of matrix C, तो आप देख सकते हो कितने आसानी से, ऐसा नहीं है कि इसमें बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस लग रहा है, बहुत दिमाग लग रहा है, कुछ नहीं है, एडिशन करना है, मतलब बच्चों का खेल है यार ये। और सोचो ऐसे क्वेश्चन दो दो तीन तीन मार्क्स के लिए एग्जाम में पूछते हैं, बड़े बड़े थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स, लेकिन यार कितना ईजी है, बस आपको करते जाना और आपका आंसर ऑटोमेटिकली निकलेगा विद इन फाइव मिनट्स, अंडर पांच मिनट के अंदर निकल जाएगा और आपको मार्क्स देके जाएगा। तो बच्चे घबराना बिल्कुल नहीं, बस ऐसे ही मेहनत करते रहना, डेफिनेटली सफलता मिलेगी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या बोल रहा है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे हमारे पास एक इक्वेशन दिया हुआ है three x minus y is equal to one minus one minus one one, और ये दूसरा इक्वेशन है हमारे पास x minus three y is equal to zero minus one zero minus one. ठीक है, हमको क्या निकालना है, हमको x और y का वैल्यू निकालना है। आपको याद होगा हमने टेंथ स्टैंडर्ड में एक चैप्टर पढ़ा था linear equation in two variable. हमारा कभी भी जब लीनियर इक्वेशन हम सॉल्व करते थे तो दो मेथड था, एक तो एक दूसरे के नीचे साइमल्टेनियसली लिखते थे और सॉल्यूशन निकालते थे जब भी दो इक्वेशन दिया होता था। एक और तरीका था कि हम किसी एक को कैंसिल कर लें, यानी y को कैंसिल कर ले तो x बचेगा और x का वैल्यू निकल जाएगा, तो हम वो तरीका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर मैं मान लूं इन दो को मैं इक्वेशन मान लेता हूं, तो लेट सपोज सबसे पहले मैं three x minus y is equal to ये one minus one minus one और वन, इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर वन, और दूसरा जो है मेरे पास x minus three y is equal to zero minus one zero minus one मान लेता हूं मैं इसको इक्वेशन नंबर टू। क्या मान लेता हूं, इक्वेशन नंबर टू। और अगर मुझे दोनों में से कोई एक चीज को कैंसिल करना है, मतलब x और y है, यहां पे भी x और y, और मुझे इन दोनों में से किसी को कैंसिल करना है, तो मुझे कुछ ऐसा कुछ मल्टीप्लाई कुछ ऐसा कुछ करना पड़ेगा जिसके से कैंसिल हो जाए। तो अगर आप देखोगे इक्वेशन नंबर वन में, जो हमारा इक्वेशन नंबर वन है, देखो ध्यान से, अगर इस इक्वेशन नंबर वन में मैं थ्री मल्टीप्लाई करूं, क्या कर रहा हूं, मल्टीप्लाई बाय थ्री कर रहा हूं, तो ये क्या हो जाएगा, नाइन एक्स हो जाएगा माइनस थ्री वाई हो जाएगा, nine x minus three y हो गया, ठीक है। और अगर मैं इसी को माइनस कर दूं इक्वेशन नंबर टू को, मतलब इसमें से इक्वेशन नंबर टू को माइनस कर दूं, जो कि ये है माइनस, ये इक्वेशन नंबर टू है, क्या हो जाएगा माइनस एक्स, और ये माइनस माइनस की वजह से प्लस थ्री वाई हो जाएगा, ये plus three y minus three y cancel हो रहा है, nine x minus x eight x बच रहा है, मतलब हमारा एक्स का कंपोनेंट हमारे पास बच रहा है। तो हम क्या करेंगे, ये मेथड यूज करेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, हमने क्या किया इन शॉर्ट पहले इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई किया और माइनस कर दिया इसके साथ। तो क्या करना है हम लोग को, तो three x minus y multiply by three और माइनस दिस इक्वेशन जो कि है एक्स माइनस थ्री वाई। समझ में आ गया? एंड इज इक्वल टू इस साइड भी होगा ना, लेफ्ट हैंड साइड किया तो राइट हैंड साइड भी करना पड़ेगा, तो राइट हैंड साइड ये है, तो three multiply by equation number one ये है one minus one minus one और one minus this, that is zero minus one zero minus one. ठीक है, चलो सॉल्व कर लेते हैं। पहले लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करो, three three nine, nine x minus three y minus x plus three y is equal to three multiply by one, अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा ना, तो three minus three minus three और three minus zero minus one zero minus one. ठीक है, चलो सॉल्व करते जाओ। Nine x minus x eight x हो जाएगा, ये minus three plus y plus three y cancel, minus three y minus three y cancel, nine x minus x is equal to eight x is equal to, ये सॉल्व हो जाएगा। देखो ये माइनस ये माइनस हो रहा है ना इन दोनों मैट्रिक्स के बीच में, तो माइनस तो इजी है करना, three minus zero is three हो जाएगा, minus three minus minus one कितना हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा, sorry minus three minus of minus one मतलब माइनस थ्री प्लस वन, तो ये हो जाएगा माइनस टू, यहाँ पे आ जाएगा माइनस टू, माइनस टू आ गया। वैसे देखो माइनस थ्री माइनस जीरो हो जाएगा, minus three minus zero minus three रहेगा, और three minus minus one, three minus of minus one, तो थ्री प्लस वन मतलब फोर, यहाँ पे आ जाएगा फोर। तो इस तरीके से आपने ये वैल्यू निकाल लिया। अब eight x is equal to this, अब आपको सिर्फ x का वैल्यू चाहिए क्योंकि हमको x एंड y का निकालना है ना, तो x का वैल्यू चाहिए, तो x will be equal to what, ये एट नीचे आ जाएगा डिवाइड में, मतलब क्या हो जाएगा, ये थ्री के नीचे एट आएगा, थ्री बाई एट हो गया। वैसे ये माइनस टू बाई एट हो जाएगा, वैसे ये माइनस थ्री बाई एट हो जाएगा अगेन, ठीक है, और ये हो जाएगा आपका फोर बाई एट, ठीक है, फोर बाई एट हो जाएगा। आ गया आंसर। इसको आप और अच्छी तरीके से क्या लिख सकते हो, इज इक्वल टू क्या लिख सकते हो, ये क्या हो जाएगा, एक स्टेप बढ़ा लो, एक सेकेंड, देखो ध्यान से देखते रहना, ठीक है, इस चीज को समझो, एक स्टेप बढ़ा देता हूं। Therefore x will be equal to finally क्या आ जाएगा हमारा वैल्यू, x का वैल्यू क्या आ जाएगा, ये थ्री बाई एट वैसे का वैसे ही रहेगा, माइनस टू बाई एट, टू के टेबल में टू वन जा टू, टू फोर जा एट, यानी ये बचेगा minus one by four, cancel हो गया। माइनस थ्री बाई एट भी वैसे का वैसे, इसको कुछ कट नहीं कर सकते, लेकिन ये four by eight, four one जा फोर, फोर टू जा एट, मतलब वन बाय टू हो जाएगा। और ये रहा आपका फाइनल आंसर, किसका, x का। तो आपने x का वैल्यू निकाल दिया जो कि आपका आ गया three by eight minus one by four minus three by eight और वन बाई टू। तो आपने x निकाल दिया, उसी प्रकार आप क्या निकालोगे, y निकालोगे। तो जब आपको y निकालना है दोस्तों, ये चीज को ध्यान से सोचो, पहले समझो। जैसे हम लोग x निकालने के लिए हमने क्या किया, कुछ ऐसा किया कि इक्वेशन नंबर थ्री को, इक्वेशन नंबर वन को थ्री से मल्टीप्लाई करके टू के साथ माइनस किया, तब जाके y कैंसिल हुआ और हमें x का वैल्यू मिला। वैसे यहां पे अगर मुझे y का वैल्यू निकालना है तो मुझे x कैंसिल करना पड़ेगा। तो x कैंसिल करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, जो मेरा इक्वेशन नंबर वन था उसको मैं माइनस करूंगा। देखो ध्यान से, इक्वेशन नंबर वन मेरा क्या है, थ्री एक्स माइनस वाई है। इसको अगर मैं माइनस करूं इक्वेशन नंबर टू के साथ जो कि है x माइनस थ्री वाई, ठीक है, तो डायरेक्ट तो कैंसिल नहीं हो रहा है, लेकिन मैं अगर कुछ ऐसा मल्टीप्लाई करूं उसमें तो मेरा x कैंसिल हो जाए। तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे थ्री एक्स है, यहाँ पे भी थ्री एक्स लाना है, मतलब थ्री से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये हो जाएगा three x minus y minus three x plus nine y, three x minus three x cancel, minus y plus nine y यानी कि एट वाई आ जाएगा। इस तरीके से हम लोग को यहां से y का वैल्यू निकल जाएगा, करेक्ट। तो मैं क्या करूंगा, क्या दिमाग लगाऊंगा यहां पे, मैं लगाऊंगा कि मैं ये करने वाला हूं कि इक्वेशन नंबर वन को माइनस करूंगा three multiply by equation number two. तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले हमारा मेन सेम चीज ले लूंगा जो कि है मेरा इक्वेशन नंबर वन। क्या है equation number one, three x minus y, left hand side ले लिया, उसको मैं माइनस कर रहा हूं three multiply by equation number two जो कि है x minus three y. Same apply होगा राइट हैंड साइड में। राइट हैंड साइड मेरा क्या है, one minus one minus one और वन, माइनस करूंगा three multiply by equation number two के साथ, zero minus one zero minus one. अब इसको पूरे को सॉल्व कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। देखो सॉल्व कर रहा हूं, ये थ्री एक्स थोड़ा और ऊपर करता हूं, ये जगह कम पड़ेगा नहीं तो, three x minus y minus three x plus nine y, ठीक है, ये plus minus three x plus three x cancel, ठीक है, समझ में आ रहा है। और यहां पे क्या बच रहा है, one minus one minus one और वन बच रहा है, माइनस थ्री मल्टीप्लाई बाय अंदर मल्टीप्लाई का three multiply by zero is zero, minus three multiply by minus one यानी पॉजिटिव थ्री हो जाएगा, ठीक है। चलो पॉजिटिव थ्री की बात ही नहीं है, हम लोग माइनस बाहर रख रहे हैं ना, तो उसको three multiply minus one minus three रखो, three multiply by zero zero, three multiply minus one is minus three, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। देखो ये three x minus three x cancel, minus y plus nine y, ये हो जाएगा eight y is equal to, ये पूरा माइनस में हो जाएगा सॉल्व। देखो one minus zero, one minus zero कितना होता है, वन ही रहेगा, minus one minus of minus three, तो minus one plus three, three minus one two हो जाएगा। वैसे minus one minus zero is one ही रहेगा, माइनस वन ही रहेगा, माइनस वन के साथ प्लस करो जीरो, माइनस करो माइनस वन ही रहेगा, और ये one minus of minus three, one plus three मतलब ये फोर आ जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया, क्लियर क्लियर। अब देखो यहाँ पे भी एट है तो एट को उधर भेज दो, तो देयरफॉर y का वैल्यू आ जाएगा यहाँ पे इस प्रकार से कि ये वन बाय एट हो जाएगा, ये टू बाय एट हो जाएगा, ये माइनस वन बाय एट हो जाएगा और यहाँ पे ये फोर बाय एट हो जाएगा, ठीक है। तो देयरफॉर फाइनली हमारा y का स्टेटमेंट मतलब y का जो वैल्यू आएगा वो क्या आ जाएगा, ये वन बाय एट वैसे का वैसे ही, ये टू बाय एट मतलब टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट मतलब वन बाय फोर हो जाएगा, ये माइनस वन बाय एट वैसे का वैसे ही, और ये फोर बाय एट मतलब वन बाय टू हो जाएगा, ठीक है। तो this will be your final answer. तो x का वैल्यू हमारे पास आ गया, ये y का वैल्यू हमारे पास ये आ गया। समझ में आ रहा है, क्लियर दोस्तों? बहुत इजी तरीके से मैंने आपको ये चीज समझाने की कोशिश की है और उम्मीद करता हूं कि आप लोग को ये एग्जाम्पल बड़े आराम से बड़े अच्छे से समझ में आ गया। I know थोड़ा सा टफ था एग्जाम्पल, लेकिन अगर मैं बोलूं इसमें कोई, जैसे मैंने आपको हमेशा बोला है कि यार इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं लग रहा, आपका बस वो जो एडिशन का जो फंडा है वही लग रहा है। आपने बस जो चीज पूछा था उसके हिसाब से हमने थोड़ा दिमाग लगाया कि भैया क्या मल्टीप्लाई करो तो क्या कैंसिल होगा, तो हमने x का वैल्यू इस प्रकार से और इस प्रकार से y का वैल्यू हमने कैलकुलेट कर लिया, बहुत जबरदस्त तरीके से हमने सॉल्व करके निकाल दिया है, ठीक है, समझ में आ गया। तो बस ये था हमारा एग्जाम्पल नंबर फाइव, लेकिन और भी एग्जाम्पल्स बचे हुए हैं तो इसको भी हम लोग थोड़ा फास्ट तरीके से देखेंगे और सॉल्व कराने की आप लोगों को कोशिश करते हैं। तो चलो अगला एग्जाम्पल आप जो कि देख पा रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर, बहुत ईजी है, ये भी बहुत ज्यादा ही इजी है। तो जैसा हम लोग करते आ रहे थे वैसा हम लोग करेंगे। सबसे पहले अगर आप देखोगे यहाँ पे ध्यान से, सिंप्लीफाई करना है, मतलब ये वाला इसके साथ प्लस करना है, तो पहले तो ये बाहर है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, कर लो multiply, cos multiply by cos क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा cos square theta, cos multiply by sine ये हो जाएगा कॉस थीटा साइन थीटा, ठीक है। वैसे cos multiply by minus sine तो minus sine theta cos theta, जो भी होता है आगे लिखो पीछे लिखो कोई बात नहीं, ठीक है। कॉस मल्टीप्लाई बाय कॉस मतलब कॉस स्क्वायर थीटा, ये आपका हो गया एक। वैसे ही प्लस है बीच में प्लस लिख दिया, साइन अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा, sine multiply by sine sine square theta, sine multiply by minus cos theta मतलब minus sine theta cos theta, जो भी है एक ही बात है, पहले कॉस लिखो बाद में साइन लिखो तो भी फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। चलो साइन मल्टीप्लाई बाय कॉस यानी साइन थीटा कॉस थीटा, और लास्ट में है ये साइन मल्टीप्लाई बाय साइन यानी साइन स्क्वायर थीटा, ये आपने लिख दिया। चलो अब हमको करना क्या है, ये मैट्रिक्स और ये मैट्रिक्स दो अलग अलग मैट्रिक्स है, इनको प्लस करना है जैसा हम लोग करते आ रहे थे, बस और कुछ नहीं, ठीक है। चलो सॉल्व करें, क्या हो जाएगा, ये इसके साथ प्लस हो जाएगा यानी कॉस स्क्वायर थीटा प्लस हो जाएगा इसके साथ जो कि है साइन स्क्वायर थीटा के साथ, ठीक है। फिर ये कॉस थीटा साइन थीटा जो है ये प्लस हो जाएगा इसके साथ जो कि है minus sine theta cos theta के साथ, ठीक है। नीचे आ जाओ, minus sine theta cos theta, sine theta cos theta के साथ प्लस हो जाएगा तो minus sine theta cos theta plus sine theta cos theta, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं, बहुत इजी है यार।
बहुत ईजी है, ठीक है। और ये वाला इसके साथ प्लस हो जाएगा finally cos square theta plus sine square theta. अब जो बच्चे होंगे इसको देख के बहुत डर रहे होंगे कि सर क्या होगा, आप कैसे आंसर आएगा, तो मैं आपको बताऊं, जस्ट चुटकी बजाऊंगा और आंसर आ जाएगा। कैसे, देखो ध्यान से। हमने नाइन्थ स्टैंडर्ड टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा हुआ है ही वन ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी फॉर्मूले, उसमें एक फॉर्मूला था कि sine square theta plus cos square theta करोगे तो उसका वैल्यू आता है वन। तो ये cos square theta plus sine square theta या फिर sine square theta plus cos square theta बोलो तो इसका वैल्यू क्या आ गया, इस पूरे का वैल्यू वन आ गया, ठीक है। Minus sine theta cos theta plus sine theta cos theta, minus x plus x क्या हो जाएगा, ये एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे पूरे पूरे, मतलब क्या हो गया zero. Sine cos theta sine theta, ये positive cos theta sine theta और ये negative sine theta cos theta, ये दोनों भी एक दूसरे को क्या कर देंगे कैंसिल, मतलब ये भी क्या हो जाएगा जीरो, ये क्या हो गया जीरो हो गया। और cos square theta plus sine square theta कितना होता है वन होता है। आगे आंसर खत्म कहानी, that is your answer. <laughs> कितना इजी था, आप, आप बताओ, आप कमेंट करके बताना पड़ेगा यार आपको। Within three step, one two three, within three step you got the answer. देखने में खतरनाक दिख रहा था, बच्चे इसको स्किप करके जाते हैं एग्जाम में कि सर हार्ड है यार, ट्रिग्नोमेट्री आ गया, इतना मुश्किल से दसवीं खत्म किया था ट्रिग्नोमेट्री में, यार इलेवंथ में भी तो ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा ना, हार्ड था कि नहीं उससे, लेकिन इजी था। कैसे? क्योंकि अगर आपने कॉन्सेप्ट पढ़ा है, प्रैक्टिस ज्यादा कर रहे हो तो आपको हर एग्जाम्पल इजी लगेगा। समझ में आ रहा है? चलो अब अगले एग्जाम्पल चलते हैं। अगला एग्जाम्पल क्या है, चलो फटाफट से नोटिस करेंगे क्या पूछा है क्या नहीं पूछा है उसके हिसाब से, ठीक है। चले हम लोग आगे बच्चे, क्या करना है हम लोग को, ओके चलो सबसे पहले अगला एग्जाम्पल देखते हैं क्या है। फाइंड एक्स एंड वाई, इसमें भी सेम एक्स एंड वाई निकालना है। अगर ये वैल्यू दिया हुआ है एक मैट्रिक्स, दूसरा value is equal to this. सबसे पहले हम लोग को जो दिया हुआ है लिख दो भाई, क्या दिया हुआ है, two x plus y minus one one three four y four, ठीक है। ये एक आपका मैट्रिक्स दिया हुआ है और इसको अगर मैं प्लस करूं इसके साथ, जो कि आपको दिया हुआ है माइनस वन सिक्स और four three zero three is equal to, ये दिया हुआ है आपका three five five six eighteen और सेवन। आपने एक फंडा पढ़ा था मैट्रिक्स का, that is equality of matrices. मतलब अगर कोई यहां पे एक वैल्यू है उसके साथ इक्वल में कुछ वैल्यू है तो हम दोनों को इक्वल करके और x के सामने जो भी है उसके सामने वैल्यू निकाल सकते हैं, जो कि हमने पिछले एक्सरसाइज में भी फॉलो किया था। लेकिन हमें इन दोनों को प्लस करना पड़ेगा सबसे पहले पूरा वैल्यू निकालने के लिए, क्योंकि इन दोनों को प्लस करके एक वैल्यू आएगा, उसको हम इसके साथ डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं और इक्वालिटी ऑफ मैट्राइसेस से हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलो अब हम एक एक करके प्लस करते जाएंगे। सबसे पहले स्टेप ले रहा हूं यहाँ पे मैं, इक्वल मत लिखो क्योंकि ऑलरेडी इक्वल लिखा हुआ है, रॉन्ग हो जाता है इक्वल लिख दोगे तो, ठीक है। इन दोनों को प्लस करो, प्लस करने का फंडा पता ही है आपको, ये इसके साथ प्लस होगा तो two x plus y plus minus one, तो टू एक्स प्लस वाई और ये माइनस वन प्लस हो गया इसके साथ, प्लस माइनस वन, ये माइनस वन किसके साथ प्लस होगा, सिक्स के साथ, तो माइनस वन प्लस सिक्स, ये वन किसके साथ प्लस होगा, फोर के साथ, यानी वन प्लस फोर। वैसे ये थ्री किसके साथ प्लस होगा, इसके साथ, यानी थ्री प्लस थ्री, ठीक है। फोर वाई जीरो के साथ, फोर वाई प्लस जीरो, और ये फोर थ्री के साथ, यानी फोर प्लस थ्री, ठीक है। बाकी ये जो वैल्यू है उसको सेम एज it is रखना है, three five five six eighteen और सेवन एज it is रख दिया हमने, ठीक है। अब इसको प्रॉपर सॉल्व कर लो, Two x plus y minus one, ये इसको कुछ कर नहीं सकते, two x plus y minus one as it is रहेगा, ये माइनस वन प्लस सिक्स हो जाएगा फाइव, फोर प्लस वन होता है फाइव, ठीक है, थ्री प्लस थ्री होता है नाइन, फोर वाई प्लस जीरो सिर्फ रहेगा फोर वाई, और ये रहेगा फोर प्लस थ्री यानी seven, and that is equal to this value जो कि है आपका थ्री फाइव फाइव सिक्स एटीन और सेवन। समझ में आ गया यहां तक, क्लियर, कोई डाउट नहीं, बस हमने जो किया, जो एडिशन का जो प्रोसेस था वही किया, कुछ नया नहीं किया इसमें, ठीक है। यहां से एक लाइन खींच देते हैं पार्टीशन के लिए, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलो अब असली खेल शुरू होता है। हमारे पास ये इक्वेशन है is equal to this equation है, सीधा सीधा हिसाब कर सकते हैं, तो हम लोग लिखेंगे बाय इक्वालिटी ऑफ मैट्राइसेस। क्या लिखेंगे हम लोग, बाय इक्वालिटी ऑफ मैट्राइसेस। देखो ध्यान से, इसको हम लोग सेव कर लेते हैं तब तक पहले, ठीक है, ध्यान से देखना, बस इक्वालिटी ऑफ मैट्राइसेस करना है, जो जिसके सामने है उसके सामने लिख देना है और आपका एक इक्वेशन बनेगा। डायरेक्ट भी वैल्यू आएंगे कुछ और कुछ इक्वेशन वाले वैल्यू भी आएंगे, बस उसको डालो, कैलकुलेट कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। कैसे आएगा देखो, ये पूरा two x plus y minus one किसके सामने है, ये वाला इज इक्वल टू किसके सामने, थ्री के सामने, तो आप कैसे लिखोगे इसको, देखो इक्वेशन कैसे आएंगे, ये two x plus y minus one ये पूरा इसके सामने है यानी इज इक्वल टू थ्री है, ठीक है, समझा ये चीज। इसको आप इक्वेशन नंबर वन डाल के छोड़ दो फिलहाल। अब आगे बढ़ो, ये फाइव इज इक्वल टू फाइव, इसको कोई जरूरत नहीं है। इक्वेशन कहां दिख रहा है आपको, मतलब वैल्यू कहां दिख रहे हैं, यहां पे दिख रहा है एक वैल्यू जो कि ये फोर वाई के सामने क्या है, फोर वाई के सामने क्या है, एटीन है। देखो ये नाइन की जगह पे सिक्सटीन, फोर वाई के जगह पे है एटीन, तो हमारा जो अगला आएगा वो आएगा four y is equal to eighteen, ठीक है ना। इक्वालिटी ऑफ मैट्राइसेस करने के बाद हमें एक और चीज मिला जो कि मिला four y is equal to eighteen, जो आपका इक्वेशन नंबर टू है। लेकिन इसको सॉल्व कर सकते हैं ना हम लोग कि y is equal to eighteen upon four, तो देयरफॉर आपको y का वैल्यू कितना मिलेगा, नाइन अपॉन टू मिलेगा, समथिंग फोर पॉइंट फाइव मिलेगा। Y का वैल्यू कितना मिल रहा है चेक करो, y का वैल्यू कितना मिल रहा है आपको नाइन बाई टू मिल रहा है, जो कि फोर बाई टू है, फोर पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो मैं इसको एज इट इज पकड़ता हूं, y is equal to nine by two, क्या मिल रहा है, y का वैल्यू नाइन बाई टू मुझे मिल रहा है। अब इसको उठा के इक्वेशन नंबर वन में डालो, put in one, put in equation number one, ठीक है। अब इक्वेशन नंबर वन मेरा क्या है, two x plus y minus one is equal to three, y का वैल्यू क्या है मेरे लिए नाइन बाई टू, तो डाल दो टू एक्स प्लस वाई का वैल्यू है nine by two minus one is equal to three. अब इसको, इसमें हमने y का वैल्यू नाइन बाई टू डाला, बस इसको सॉल्व करना है, हमारा आंसर आ जाएगा y x का। तो टू एक्स, ये माइनस वन को उधर भेजूंगा, थ्री के साथ प्लस वन हो जाएगा, यानी two x plus nine by two is equal to four, three minus one, three plus one कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे two x is equal to four minus nine by two कर सकता हूं मैं, ठीक है, कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं, टू फोर एट, एट माइनस वन कितना होता है, ध्यान से देखो, क्या है, टू फोर एट, एट माइनस वन, देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे एक और स्टेप लिख सकता हूं मैं, तो two x is equal to two four eight, eight minus nine upon two, तो क्या बचेगा, two x is equal to eight minus nine यानी माइनस वन अपॉन टू बचेगा, ठीक है। ये टू को उधर भेज दो तो ये हो जाएगा four x is equal to minus one, therefore x will be equal to minus one by four. तो आपका आंसर कितना आ गया, x का वैल्यू आ गया minus one by four, y का value nine by two. Let's cross check कि क्या हमने जो आंसर निकाला है वो सही निकाला है कि नहीं। बिल्कुल सही निकाला है, x का value minus one by four and y का value nine by two is the perfect answer. बेहतरीन तरीके से सॉल्व किया ये एग्जांपल को, मजा आ गया मेरे को भी सॉल्व करके, और उम्मीद करता हूं आप लोग भी जब इसको देख लिए और उसको जब प्रैक्टिस करोगे, अभी अभी बुक निकालो, प्रैक्टिस करो, मेरा वीडियो खत्म होने के बाद देखो उसको, प्रैक्टिस करो, देखो करने आ रहा है कि नहीं आ रहा है। जब कर लोगे तो एक नेक्स्ट लेवल का कॉन्फिडेंस आपके अंदर आ जाएगा कि यार ऐसे एग्जाम्पल्स आने दो एग्जाम में, फाड़ देंगे, है कि नहीं? समझ में आ गया? चलो फिर ये हो गया हमारा, और अब चलेंगे हमारा एक आखिरी का लास्ट का एग्जाम्पल, इसको भी हम लोग देखते हैं और फटाफट से इसको सॉल्व करते हैं। देखो बहुत ईजी है, इसे ये तो डायरेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे, आपको एक मैट्रिक्स दिया हुआ है और इज इक्वल टू डायरेक्ट ये दे दिया है और हमको एबीसीडी का वैल्यू निकालना है, इसके अंदर एबीसीडी है, तो सीधा सीधा हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे, बाय, उसमें कुछ प्लस करने की जरूरत नहीं है ना, डायरेक्ट दिया हुआ है, तो बाय सीधा सीधा लिख दो बाय इक्वालिटी ऑफ मैट्राइसेस। तो बाय इक्वालिटी ऑफ मैट्राइसेस, जब डायरेक्टली मैट्राइसेस सॉल्व कर लोगे तो ये इज इक्वल टू ये हो जाएगा, ठीक है, सॉल्व करो तो ये इज इक्वल टू ये, यानी two a plus b is equal to two हो गया, इसको इक्वेशन नंबर वन मान लो। फिर ये इज इक्वल टू ये हो जाएगा, यानी c plus two d is equal to four, बराबर इज इक्वल टू फोर हो जाएगा, इसको मान लो इक्वेशन नंबर टू। फिर ये three a minus b is equal to three हो जाएगा, तो three a minus b is equal to three हो गया, इसको मान लो इक्वेशन नंबर थ्री। वैसे ये two c minus d is equal to minus one हो जाएगा, इसको मान लो इक्वेशन नंबर फोर। तो आपने ये चार इक्वेशन निकाल दिए बाय इक्वलिटी ऑफ मैट्राइसेस से, समझ में आ रहा है? अब आपको ये दिमाग लगाना है कि आप कैसे सॉल्व करो। देखो यहां पे आप देखने मिल रहा है कि जो पहला इक्वेशन है ये वाला और ये वाला, इसमें ए बी है, इसमें भी ए बी है, तो जो सेम सेम वाले हैं उसको साथ में रखो और साइमल्टेनियसली जो हम लोग बचपन से करते आ रहे हैं, मतलब दसवीं से करते आ रहे हैं, वो हम लोग करेंगे। तो मैं क्या कर रहा हूं, ले रहा हूं मैं let's take let's take equation number one and equation number three. मैंने इक्वेशन नंबर वन लिया और थ्री लिया। इक्वेशन नंबर वन मेरे लिए क्या है, two a plus b is equal to two, और इक्वेशन नंबर थ्री मेरे लिए क्या है, three a minus b is equal to three. इसको हमने एक साथ रखा, प्लस माइनस कैंसिल हो जाएगा, मतलब डायरेक्ट प्लस कर सकता हूं मैं, तो two plus three is equal to five is equal to, simultaneously solve कर रहा हूं, minus b plus b cancel, zero हो जाएगा ये, two a plus three a is equal to five a, तो देयरफॉर ए का वैल्यू आ जाएगा five upon five, therefore a is equal to one. तो आपका यहां से क्या मिल गया, ए का वैल्यू वन मिल गया। पहला जो चीज था वो निकाल लिया, ए का वैल्यू हमने वन निकाल लिया। कितना ईजी था। अब इसी को उठा के किसी इक्वेशन में डाल दो, ये आपका वन इक्वेशन था और ये आपका थर्ड इक्वेशन था, आप किसी में डाल दो, तो हम लोग क्या लिखेंगे, पुट।
Put in equation number one, equation number one में डालो ए का वैल्यू, ए का वैल्यू वन डालोगे तो टू है, ए का वैल्यू क्या है वन है, plus b is equal to two, तो two plus b is equal to two, therefore b is equal to two minus two, b का वैल्यू आ गया जीरो। परफेक्ट, एक बार मैं क्रॉस चेक कर लेता हूं, बी का वैल्यू बराबर जीरो आ रहा है ना, यस परफेक्ट है, यहां तक हम करेक्ट हैं। बी का वैल्यू क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, कोई दिक्कत की बात है यहां तक नहीं है, ठीक है, इसका काम खत्म, यहां से क्रॉस कर दो तो मेरे पास ए का वैल्यू निकल गया, बी का वैल्यू निकल गया, एक ये निकल गया, एक ये निकल गया। दूसरा, अब मेरे पास दो इक्वेशन और बचे हुए हैं, कौन कौन से, इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर फोर। तो मैं यहां पे क्या लिखूंगा, let's take equation number two and equation number four. Equation number two ले रहा हूं, फोर ले रहा हूं। इक्वेशन नंबर टू क्या है मेरे लिए, c plus D, sorry कहां गया ये वाला, c plus two D है, माफ करना, c plus two d is equal to four, ये मेरा क्या है, इक्वेशन नंबर थ्री है। और इक्वेशन नंबर फोर क्या है, टू सी माइनस डी, ठीक है, two c minus d is equal to minus one है। सेम वही यार, क्या करना है आपको, याद है first chapter tenth standard linear equation in two variable, वही दिमाग लगाना है और कुछ नहीं। अगर आप ध्यान दोगे यहाँ पे तो यहाँ पे दोनों के जो कोएफिशिएंट है सेम नहीं है, तो किसी का कोएफिशिएंट सेम बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूं, यहां पे 2d है, यहां पे माइनस टू डी अगर होता तो ये कैंसिल हो जाता, तो मैं क्या करूंगा, इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करूंगा, तो multiply equation number four by two, तो आपको क्या मिलेगा, एक नया इक्वेशन मिलेगा। तो पहले तो जो ओरिजिनल है मतलब थर्ड वाला उसको एज it is रखो, c plus two d is equal to four रखा, ये आपका इक्वेशन नंबर थ्री था। और जब टू आपने मल्टीप्लाई किया तो टू टू जा फोर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा four c, two multiply by minus d यानी minus two d is equal to two multiply by minus one है माइनस टू, और ये आपका एक नया इक्वेशन बन गया इक्वेशन नंबर फाइव। इसको साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, प्लस करना है मुझे, तो ये two d two d cancel, क्या बचा four minus two is equal to, is equal to क्या बच रहा है, फोर में से टू गया टू बचा, सी प्लस फोर सी यानी कि फाइव सी, तो कितना हो गया five c is equal to, therefore c is equal to two upon five आ गया। तो आंसर सी का कितना आ गया, two upon five. Let's cross check, c का वैल्यू टू बाय फाइव आ रहा है क्या, भाई बिल्कुल सही आ रहा है, सही जवाब यहां तक। चलो कॉन्फिडेंस आ गया। अब इसको उठा के डाल दो किसी एक इक्वेशन में, तो पुट इन इक्वेशन नंबर किसमें डालू बताओ, इन दोनों में से किसी एक में डाल दो, इक्वेशन नंबर थ्री में डाल देता हूं, पुट इन इक्वेशन नंबर थ्री। हमने क्या किया, इसको उठा के इक्वेशन नंबर थ्री में डाला। इक्वेशन नंबर थ्री क्या है, c plus two d is equal to four, तो सी का वैल्यू है टू बाय फाइव, ठीक है ना, c plus two d is equal to four है ना, सी का वैल्यू क्या डालूंगा, टू बाय फाइव डालूंगा, तो सी के जगह पे लिख दिया two by five plus two d is equal to four. हमको डी का वैल्यू चाहिए तो टू डी को उधर भेज दो, फोर को इधर लेके आ जाओ, तो टू बाय फाइव, ठीक है, minus four is equal to minus two d, ठीक है, क्या हो जाएगा, टू माइनस फाइव फोर जा twenty upon five is equal to minus two d, two minus twenty minus eighteen upon five is equal to minus two d, ये माइनस ये माइनस कैंसिल हो जाएगा, क्या बच रहा है, two d is equal to eighteen upon five, two d is equal to eighteen upon five बच रहा है। टू को अगर मैं इधर भेजूंगा तो टू अपना टू इधर नीचे आ जाएगा तो टेन हो जाएगा, यानी d is equal to eighteen upon ten हो जाएगा, ठीक है। डी का वैल्यू क्या आ जाएगा एटीन अपॉन टेन, इसको भी हम क्रॉस वेरीफाई कर लेंगे, ठीक है, बिल्कुल सही आ रहा है। आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो ना एटीन अपॉन टेन को टू के टेबल में टू नाइन ज़ा एटीन और टू फाइव ज़ा टेन, यानी कि यानी कि आंसर नाइन बाय फाइव भी आप लिख सकते हो, कोई परेशानी नहीं। तो इस तरीके से हमने ए का वैल्यू निकाल लिया one, B zero, C two by five and D का वैल्यू नाइन बाय फाइव। तो इस तरीके से हमने ये पूरा एक्सरसाइज 4.5 बहुत बेहतरीन तरीके से हर एक टाइप के एग्जांपल्स आपको कंप्लीट करा दिए। उम्मीद करता हूं जो भी एग्जांपल्स है सिमिलर टाइप के उसको आप प्रैक्टिस करोगे, जितना हो सके मन लगा के सॉल्व करते रहना, ठीक है। तो इसी के साथ आज का लेक्चर दोस्तों एंड करता हूं। उम्मीद करता हूं आपको हमारे साथ पढ़ के काफी ज्यादा मजा आया होगा, ठीक है। तो दैट्स इट फॉर टुडे. ये वीडियो आपको कैसा लगा है जरूर से कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आया है लाइक करना, क्योंकि आपके लाइक से ही मोटिवेशन मिलेगी, तो प्लीज लाइक द वीडियो. अच्छा अच्छा कमेंट कर सकते हो और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, जितना हो सके शेयर करो तो अच्छा लगेगा मुझे भी। और फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस चैनल को जरूर से सपोर्ट करना, ताकि हम इस चैनल को और भी आगे ऊंचाइयों पे लेके जा सके, ठीक है। तो गाइस जल्दी मिलेंगे फिर एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.